हेलो फ्रेंड्स आपका अपनी यूट्व चैनल जोवड़ा में स्वागत है यहाँ पर आज फिर से मैं एक निव वेकेंसी के साथ आ चुका हूं तो मारूती सुजू की टी डबलू का जो है वेकेंसी आ चुकी है तो अगर आप भी मारूती सुजू की टी डबलू का ओनलाइ काउं शार करना चाहते हैं तो चाहित के बारे में यहाँ बात करने वाला हूं और आप लोगों को सिक्ति बात कर सकते हैं और एक चीज यहां कर गयों और गयों कि आतने साइड में थैडिया हुए हैं पहले के अनुसार से बहुत ही इजी है यहां पर आप लोग को कौन-कौन से changes हुए है साइट में वह भी देखने को यहां पर मिलेगी इस वीडियो में आप लोगों को मैं सारी चीजे बताऊंगा यहां पर आप लोगों को मैं बता दू कि पहले जो है फॉम को फिलप नहीं कर पाते थे तो यहां पर अब वह सब सारी चीजे हटा दी गई है आप अपने ही फॉन से आप घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं तो आप लोगों को इस वीडियो में अस्टेप आस्टेप में बताया हूं और यहां पर कौन-कौन से चे कर दें ताकि यह एक एक नई वीडियो का अपडेट सबसे पहले आप लोगों को मिले तो चलिए आप लोगों के स्क्रीन पर ले चलता हूं और आप लोगों को यहां पर अश्टेप आश्टेप फॉन भी फिलप करके बताता हूं तो यहां पर देख पार है कि मारुती जूकि का जो है वो गुरगाओं और मानेशर प्लांट है ता आप लोगों को यह दो लोकेशन में से किसी एक लोकेशन पर भेजा जाएगा और डिवरीशन जो सेवन मन्त तक रहेगा सैलरी यहां पर आप लोगों को 27,299 रुपया मिलेगा आप्टर डिड़क्शन पी एफ और यहां पर एक्सेडेंटल वेरिफिकेशन होगा प्री इंप्लॉइमेंट मेडिकल चेक अप होगा उसके बाद आप लोगों को जॉइनिंग होगा इजिबिलीटी क्राइटेरिया की बात करें ती यहां पर ट्रेड्स देख पार ही फीटर, वेल्डर, पेंटर, एलेक्ट यहां पर जितने भी ट्रेड्स दिये गए हैं वो ही इस्ट के लिए इलिजिबल होंगे और यहां पर एज लिमिट की बात करें तो 18-26 रखा गया है और आईटी एकॉंसिल के बात करें तो एंसी भीटी या फिर एसी भीटी और यहां पर आगे देख पार हैं कि गोबर्में यहां पर आप लोगों को यह दो प्रोसेस हो गया थर्ड प्रोसेस में आप लोगों को फिल इन यूर इलिवेंट डीटेल एंड प्रिफरेंस तेहां पर आप लोगों को यह तिन स्टेप में टोटल यहां पर फिल अप होने वाला है तो आप लोगों को इसका लिंक जो है इ यहां पर पास आउट और यह जो है लास्ट डेट इसका 25 नमबर तक है तो आप जो है इसका डेट खतम होने से पहले आप अगर जौब करना चाहते हैं मारूती में तो आप जो है वो TW के लिए रेजिटेशन कर लें और रेजिटेशन करने के लिए यहां पर आप लोगो को कौ या प्रोसीड पर करेंगे तो आपकर सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा तो यहां पर देख पा रहे हैं कि यह जो फॉर्म ओपन हो चुका तो इस तरह से आप लोगों को फिल अप करना तो चलिए आप लोगों को मैं फिल अप करके भी बता देता हूं कि रेजिस्टेशन फो और यहां पर रेजिस्टेशन फोम यह ओपन हो चुका है। यहां पर कैटेगरी में देख पा रहे हैं कि टी डबू सेलेक्ट मिल रहा है उसके बाद यहां पर आप लोगों को मोबाइल नंबर फिल अप करना है, तो चलिए यहां पर मैं मोबाइल नंबर अपना फिल आप क करना है उसके बाद आगे देख पारे कि प्रोफेशनल इंफ्रोमेशन व्यक्तिकत वीवरान यहां पर आप अपना फर्स्ट नेम फिलब करेंगे उसके बाद यहां पर आगे मीडिल नेम फिलब करेंगे लास्ट नेम उसके बाद जेंडर यहां से सेलेट करेंगे उसके बाद उम्र फादर्स नेम उसके बाद यहां पर देख पारे परजेंट अड्रेस तो वर्तमान पता यहां पर फिलब करेंगे उसके बाद अश्ट्रीट विलेज गली गाउं का यहां पर आप अपना नाम फिलब करेंगे यहाँ पर आप अपना state select करेंगे, district select करेंगे, pin code यहाँ फिल अप करेंगे, अगर आपका present और permanent address दोनों same है, तो आप same as above पे click करेंगे, तो आपका यह सारा form यहाँ पर fill up हो जाएगा, जो आप present address में fill up करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको category में choose कर लेना है, आप SC, ST या फिर आप married है, तो यहाँ पर मैं select कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ पर alternate mobile number, आप यहाँ पर जैसे कि देख पार है, कि जितने भी star mark वाले हैं, वो जो है, यहाँ पर आप वो को fill करना compulsory है, और यहाँ पर जितने भी star mark वाले नहीं है, उसे आप fill कर सकते हैं, या फिर आप छोड़ भी सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख पार है, कि mobile number यहाँ पर अश्टार मारक है ते, आपको यह कंपल सरी है देना, और alternative mobile number यहाँ पर वेकल पी, mobile number आप दे भी सकते हैं, या फिर छोड़ भी सकते हैं, उसके बाद email ID यहाँ पर गंपल सरी है, उसके बाद blood group आप दे सकते हैं या फिर आप इसे छोड़ सकते हैं उसके बाद यहां पर आप देख पारें कि अधारough customerể देना प्वेन कार्ड कर दों यहां पर फिल अभ करना है उसके बाद सेक्षिन की योग यह ता आप अपना दस्तौत का जो ही यहां पर आपको सारा चीज fill up करना होगा ये compulsory है college या विस्वी द्याला कर नाम fill up करें उसके बाद यहाँ पर जो है आप regular थे तो यहाँ पर आप इसे select कर लेंगे उसके बाद आप कब admission लिये थे 10th में तो यहाँ से आप select करेंगे उसके बाद यहाँ पर month and year उतीर तो यहाँ पर आपका pass किये थे 10th तो यहाँ पर fill up करना उसके बाद percentage कितना था यहाँ पर percentage fill up कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर 12 का जो है यहाँ पर compulsory नहीं आप अगर 12 किये हुए है तो आप इसे fill up करेंगे अनथा आप इसे छोड़ सकते हैं उसके बाद यहाँ पर देख पारें कि एनी अधर graduation अगर किये हुए हैं तो आप इसे fill up करें अनथा यह भी compulsory नहीं है उसके बाद आई टीए डीटेल यहाँ पर compulsory है तो यहाँ पर आप आप आई टीए पर सारा trades आप लोगों को देखने को मिल जाएगी उसके बाद जो है यहाँ पर आप एडमिसन कब लिए हुए थे इसमें तो यहाँ पर आप जब इसमें एडमिसन अगर आपके पास है तो यहाँ करेंगा अन्ता आप छोड़ सकते हैं उसके बाद यहाँ पर देख पार कि फैमिली डीटेल्स तर्सनेम यहाँ पर फिलप करना है जैसे कि देख पार यह कंपल्सरी होगा आप लोगों के लिए यहाँ से मैं फादर्सनेम फिलप कर लेता हू फादर्सनेम फिलप करने के बाद यहाँ पर उम्र फिलप करेंगे उसके बाद आपके पिता जी क्या करते हैं वेबसाइट क्या है तो यहाँ से आप फिलप करेंगे तो यहाँ पर आप अपना वेबसाइट फिलप कर लेंगे उसके बाद आपके पिता जी का एन्वल इंकम कितنا है तो यहां से आप income mira कराएंगे उसके भाद mother details आप के उसके बाता जी का नाम क्या थे यहां पर आप जो है select कर लेंगे silent करेंगे तो यहां पर मैं नाम भी fill up कर देता हूँ उसके बाद website आपके माता जी क्या करते है एंवल income क्या है उसके बाद brother details तो आप इसे fill up कर सकते हैं या फिस छोड़ सकते ये कंपल सरी नहीं है उसके बाद यहाँ पर आगए sister details इसे भी fill up करेंगे अने था आप इसा छोड़ भी सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आप ही लगर ना चाहते हैं नहीं तो आप कर सकते हैं और annual income में जो है वो आप एक 약 से कम फिलब करेंगे जैसे कि 85,000 या फिर 18,000, 70,000 या 75,000 उसके बाद यहाँ पर जो है occupation आप जो है वो क्या करते हैं कि आप इसे फिलब करेंगे या नथा आप छोड़ सकते हैं उसके बाद other information तो आप लोग को जो है ये फिलब करना अनिवारे होगा तो यहाँ पर देख पार है कि computer knowledge अगर आपके पास computer ग्यान है MS Word या MS Excel या internet या basic चीज़े जानते हैं ता आप यहाँ पर आप इसे silent कर लेंगे तो यहाँ पर मैं MS Word जानता हूं MS Excel जानता हूं इंटरनेट यह सब जानते हूं basic knowledge भी है तो मैं इसे yes कर लिया उसके बाद यहाँ पर देख पार है कि क्या आप विकलांग है अगर आप हैं तो yes नथा आप no पर click करेंगे और आगे देख पार है कि अगर हाँ तो विवरन दीजे तो अगर आप yes करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर विवरन देना होगा कि आपको क्या हुआ है उसके बाद आगे देख पार है कि क्या आप चार पहिये वाला गाड़ी चलाना जानते हैं अगर आप जानते हैं तो yes करेंगा नहीं था आप no करेंगे अग आपर मेन देता हो तियाँ पर आप लोगो नो कर देना है उसके ऐहाँ पर देख पा रहे हैं कि कभी आप यहाँ तो कब और कहा अगर आप इस form भी fill up किये हैं तो आप यहां पर यह देंगे कि आप कब किये थे और कहां के लिए किये थे अगर आप नहीं किये हैं तो यहां पर आप no select करेंगे कि यहां पर बोला जा रहा कि कि आप ने पहले कभी मारुति-सूझू के SMG में काम किया है यदि आ तो उसका विवरण दीजिए तो अगर आप इस पर किलिख करते हैं तो आप लोगों को विवरण देना होगा कि आप कहां पर काम किये थे अगर नहीं तो आप इसे ऐसे ही बॉक्स को खाली चोड़ देंगे उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को जो है फोटो अप्लोड करना है जो फिर जे पी जी ओ भी मैक्सिमम दो एमबी तक आप अप्लोड कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कोविड-19 पहले हुआ है अगर हुआ है तो यहा यहाँ पर जैसे को देख पार की मेरा जो है अप्लोड हो चुका है उसके बाद यहाँ पर नेम क्या था आप कौन सा लिये तो मैं को विझेट लिया है उसके बाद इस तारिक में आप लिए होंगे उसके बाद अगर यहाँ पर आप सकेंड डॉज लिए हैं तो सकेंड डॉज का यहाँ पर डेट डालेंगे उसके बाद यहाँ पर आप लोगो को जो है लास्ट में जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि सम्मीट का बटन दिया हुआ तो सारी चीज़े फिलप करने के बाद आप समीट पर किलिक करे आउं जैसे देख पा रहे हुए कि यहां पर जो जो कंपल्सरी था वह यहां पर मैं सारी चीज़ यहां पर फिलब कर लिया हुँ इस तरह से आप भी अपना फोन जो है completely fill up करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप लोग जैसे की देख पार कि last में जो है submit का बटन दिया हुआ तो आप लोग submit के बटन पर click करेंगे आप जैसे की देख पारे कि आप जैसे submit के बटन पर click करेंगे तो आपका यह जो है फॉम इस तरह से जो है submit हो जाएगा और आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा यहाँ पर देख पारे कि पहले जो है ओ केरियर कुछ करके आता था लेकिन अब जो है यहाँ पर वीजन इंडिया करके आ रहा है उसके बाद देख पारे कि यहाँ पर जैसे कि मैं दिखा देता हूं कि आप लोगों को इमेल आइडी पर यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मेरा आ चुका है message कि यह form मेरा submit हो चुका यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे कि मेरा registration number registration station of date और categories और यहाँ पर नाम और यहाँ पर फादर्स नेम डेट और यहाँ पर completely यह सब सारी चीजे आ चुकी है तो आप लोगों को completely form fill up करने के बाद आपका email और message जो भी नंबर किये होंगे उस पर चला आएगा आप भी अपना form fill up कर सकते हैं आप लोगों को कहीं जाने की जुरूरत नहीं है फाद से ही completely ऐसे आप form को fill up करेंगे कहीं पर आप लोगों को दिक्कत हो अगर आप लोगों को सुझा हो और अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें comment box में comment करके जरूर बताएं और अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ले साथ ये वेल आइकन घंटी को फ्रेश कर दें ताकि ऐसे है रेकिक नूई वीडियो का अपडेट आप लोगों को मिलता रहें तो चली मिलते हैं ऐसे निई वीडियो के साथ तब तक लिए थैंक यू जय भारत वंदे मातरम